सो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के? सो उम्मीद करता हूँ आप लोग सभी होंगे बहुत ही बेहतरीन। मैं वापस आऊँ बिल्कुल एक फ्रेश वीडियो के साथ में, और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग का बजट है आ, कि मुझे तीन से पाँच लाख के बीच में बाइक खरीदनी है, और स्पेशली आप लोग कैटेगराइज कर चुके हो कि मुझे तीन सौ से छः सौ सीसी की व्हीकल लेनी है, तो मैं आप लोग को यही बोलूँगा कि आप अभी इस टाइम बाइक मत खरीदो और दो से तीन महीने के लिए रुक जाओ, क्योंकि royal enfield अपनी तीन नई बाइकें लॉन्च करने वाली है जिसका बहुत ही बेसब्री से लोग इंतज़ार कर रहे हैं। एंड अगर आपने इस टाइम बाइक खरीद ली तो आप लोग बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट करोगे। तो without wasting a time video को स्टार्ट करते हैं। सो एक और नया दिन, एक और नई शुरुआत, वापस बिल्कुल एक फ्रेश व्लॉग के साथ। So welcome back to the channel guys, this is Aamir Khan and you are watching Moto World. तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहले व्हीकल के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है royal enfield की 350 Bobber. ये आ, मैंने जो सोर्स वीडियो है वो बनी पुनिया चैनल से लिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके अंदर में आपको पूरा न्यू एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। टेलीस्कोपिक नहीं है, ये सिमिलर है आपका 350 क्लासिक रीबॉन्ड से मिलता जुलता है, बट इसके अंदर में जो सीट है उसको थोड़ा सा चेंज कर दिया गया, जो पीछे की लाइट है उस सेक्शन को थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। एंड यहाँ पे आपको नई अगेन आपको लाइट देखने को मिलती है जो royal enfield ने अभी अपनी सारी अपकमिंग बाइक्स में दे रखी है। आपको जो ब्रेक लीवर है वो देखने को मिलता है, और यहाँ पे आप अगर नोटिस करोगे तो आपको एग्जॉस्ट चेंज देखने को मिलेगा एंड जो रियल लाइट है वो भी आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगी। वही अगर हम सेकंड व्हीकल के ऊपर में आते हैं तो ये है royal enfield की 450 स्क्रैम्बलर, जो कि आपका शेरपा हिमालयन 450 इंजन पे बेस्ड रहने वाला है और इसके अंदर में आपको लिक्विड कूल सिस्टम वाला इंजन देखने को मिलता है। देख सकते हो आप पीछे आपको अलॉय व्हील देखने को मिलता है। वही अगर आप हिमालयन में देखोगे तो उसमें आपको स्पोक व्हील देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलता है एंड जो लाइट है वो अगेन एलईडी रहने वाली है। एंड इसके अंदर में भी आपको नेविगेशन ट्रिपर मीटर देखने को मिलेगा। इस वीडियो का जो रेफरेंस मैंने लिया है वो लिया है मैंने चैनल बाइकर आईपी, तो वहाँ पे आप जाके चेकआउट कर सकते हो। Last but not the least हम जो बात करने वाले वो है royal Enfield 650 Scrambler. तो ये अगेन इंटरसेप्टर और जीटी और सुपर मीटियोर में जो इंजन आता है, यहाँ तक कि जो अभी रिसेंटली शॉर्ट निकला है उसी इंजन पे बेस्ड है। बट जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे फ्रंट में आपको स्पोक व्हील देखने को मिल रहे हैं। अब ये ट्यूबलेस है या ट्यूब टायर वो तो बाद में ही पता चलेगा। और इस वीडियो को मैंने सोर्स किया है 91 व्हील से, तो देख सकते हो आप यहाँ पे आपको वही सेम इंजन देखने को मिलता है। सस्पेंशन की अगर हम बात करें तो फ्रंट में आपको यूएसडी फोर्क देखने को मिलते हैं। I believe ये शोआ से सोर्स किए गए होंगे। और रियर जो सेक्शन है उसमें बहुत ही बड़ा मेजर चेंजेस किया हुआ है, देख सकते हो आप। और जो उसका सस्पेंशन है उसका भी ट्रैवल थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। सो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन दी वो बहुत ही कमाल की लगी होगी। एंड अगर आप चाहते हो कि ऐसी ही अपकमिंग व्हीकल के बारे में मैं और भी वीडियोस बनाऊं डिफरेंट कंपनी की, तो कमेंट्स में ज़रूर बता देना। और आप स्पेशली कौन से व्हीकल का वेट कर रहे हो वो ज़रूर मुझे बताना। बट मैं स्पेशली अगर बताऊँ तो जैसे कि आप लोग को पता है कि इस टाइम मेरे पास कोई भी व्हीकल नहीं है, तो मैं Scrambler 450 का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहा हूँ। ये तीनों के तीनों व्हीकल सितंबर तक लॉन्च हो जाने वाली है। सितंबर से पहले भी आ सकती है, बट सितंबर तक डेफिनेटली ये लॉन्च हो जाएंगी। एंड जो भी वीडियोस पे मैंने आ, कुछ विजुअल रेफरेंस के लिए वीडियोस इस्तेमाल करी है वो सारी दूसरे यूट्यूब चैनल की है। तो प्लीज़ अगर आप उस पर्टिकुलर क्लिप्स के ओनर हो तो मुझे कॉपीराइट मत देना, मैं सभी के क्रेडिट्स दे दूंगा और मेंशन कर दिए मैंने सारी चीज़ें। तो अगर आपको वीडियो किसी भी रीज़न से अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। भाई चैनल को ना सब्सक्राइब करना लोग भूल जाते हैं, वीडियोस को देखते तो बहुत सारे हैं, तो सिर्फ पाँच सेकंड का टाइम लगेगा, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो मिलेंगे हमारे ऐसे किसी नेक्स्ट रिव्यू वीडियो में, टिल then bye bye.